हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? और मैं हूं आपका अपना DR NAVNEET KALRA। और अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, क्योंकि जब मैं लाइव आता हूँ फिर नोटिफिकेशन नहीं आता आप लोगों के पास। तो लाइव ओपीडी मेरी हफ्ते में एक दो दिन आती है, चलती है दोपहर को डेढ़ से दो बजे के आसपास। तो इसलिए इसको सब्सक्राइब कर दें चैनल को, और अगर घंटी दबा सकते हैं तो दबा दें, अदरवाइज़ मेरी घंटी तो वैसे ही बजी हुई है। और आपको ये भी पता है कि मैं मुंबई आ रहा हूँ, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस को वहाँ रहूँगा, और एक हमारी गेट टुगेदर भी है, और जो पेशेंट ने दिखाना है तो संडे को मैं देखूँगा बोरीवली में। तो जिसको भी मुझे मिलना है तो मैसेज कर दें व्हाट्सएप पे एज ए पेशेंट, या हमारी गेट टुगेदर को अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो। चलिए आज की टॉपिक शुरू करते हैं। टॉपिक है विटामिन बी ट्वेल्व, सबसे ज़रूरी विटामिन बॉडी के लिए, जो आपकी ज़िंदगी बर्बाद भी कर सकता है और आबाद भी, क्योंकि इसकी कमी से ऐसे ऐसे सिम्टम होते हैं जो कि लगता है किसी बड़ी बीमारी के हम शिकार हो चुके हैं। लेकिन अगर इस विटामिन बी ट्वेल्व की कमी का पता चल जाए तो वो सारे सिम्टम ठीक हो जाते हैं और लगता है कि दोबारा से किसी ने हमारे अंदर जान फूंक दी, प्राण फूंक दिए। विटामिन B T, B twelve जो होता है आरबीसी के फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी होता है, डीएनए की सिंथेसिस के लिए ज़रूरी होता है, नर्वस सिस्टम के लिए ज़रूरी होता है, और कुल मिला के आपको ये एनर्जी देता है। इसको बोलते हैं एनर्जी विटामिन। आप सोच लीजिएगा, मेंटल एनर्जी, फिजिकल एनर्जी सब गायब हो जाती है अगर ये गायब हो जाए तो। नॉर्मली कितना होता है, अलग अलग लैब थोड़ा अलग अलग देते हैं, आ, लेकिन कितनी रिक्वायरमेंट होती है, 2.4 माइक्रोग्राम पर डे की हमें जरूरत पड़ती है। कमियां अगर हो जाएं, सीवियर डेफिशिएंसी हो, हो जाए तो इंजेक्शन की फॉर्म में आप ले सकते हैं, टैबलेट की फॉर्म में ले सकते हैं, नेजल स्प्रे की फॉर्म में ले सकते हैं, पर इंजेक्शन का इफेक्ट मैंने देखा कि सबसे अच्छा होता है, क्योंकि टैबलेट आप खाएंगे वो एब्जॉर्ब होगा नहीं होगा पता नहीं। चलिए आज ज़्यादा लंबा टॉपिक नहीं करेंगे। सबसे पहले आपको बताऊंगा इसके करीब आपको 21 ऐसे सिम्टम्स जो आपको पता चल जाएं तो शायद आप चौकन्ने हो जाएं और अपना टेस्ट करा लें। आ, पहली चीज़, क्योंकि ये नर्व के ऊपर ऐसी तैसी करता है तो नर्व डैमेज कर रहा है, करता है तो न्यूरोपैथी कर सकता है, हाथ पैरों में सुनपन, नमनेस, ये सब आपको हो सकता है। और कई बार ये देखा कि जब बहुत लंबे समय तक अगर विटामिन बी ट्वेल्व कमी हो जाए तो कई बार परमानेंट डैमेज भी नर्व का कर सकता है। दूसरा, थकान, वीकनेस, कमजोरी, हर समय कमजोरी रहती है, हर समय थकान रहती है, ठीक है, तो ये इसकी वजह से भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। विजन में प्रॉब्लम हो सकती है, दिखाई देने में प्रॉब्लम हो सकती है, ब्लरिंग हो सकती है। कई लोगों को लो ग्रेड फीवर तक आ सकता है, कईयों को स्वेटिंग होती है, पसीना आता है।
चलने में दिक्कत होती है कई लोगों को, हल्का सा ऐसा लगता है पता नहीं कुछ अनईजीनेस, ठीक है। और कई लोगों को चक्कर भी आ जाते हैं चलते हुए, और कई लोग हमेशा कंप्लेन करते हैं मुझे चक्कर आ रहे हैं, चक्कर आ रहे हैं। कई लोग उनको सर्वाइकल बोल देते हैं, जी नहीं जी कुछ नहीं है, और निकलता क्या है, बी ट्वेल्व की कमी। अगर आपको भी चक्कर आ रहे हैं, चल, चलते चलते अचानक वीकनेस लगती है और ऐसा लगता है मैं गिर ना जाऊं, या डिजीनेस सा हल्का सा ऐसा घुम घुमेर सी आती है, तो अपना बी ट्वेल्व जरूर जाके टेस्ट कराएं। कई लोगों को पेट में प्रॉब्लम होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम होती है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, डायरिया हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, मुंह में कई लोगों के अल्सर बन जाते हैं, छाले निकल आते हैं, ठीक नहीं होते हैं, ठीक है, और टंग भी सोर रहती है। और तो अपना ज़रूर अगर आपके अल्सर ठीक नहीं हो रहे हैं तो बी ट्वेल्व जरूर टेस्ट कराएं। ब्रीदिंग प्रॉब्लम भी हो सकती है, ब्रेथलेसनेस, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, और खून की कमी तो मैंने आपको बताया है, एनीमिया तो हो ही सकता है, है ना, और एनीमिया के जितने भी सिम्टम होते हैं वो सब हो सकते हैं। और अगर आपकी कोई वुंड में हीलिंग नहीं हो रही है तो भाई ज़्यादातर लोगों को लगता है कि शुगर की कमी से होगा, जी नहीं, विटामिन की कमियों से भी ऐसा हो सकता है। डिप्रेशन, डिप्रेशन भी हो सकता है क्योंकि ये बेसिकली आपके ब्रेन पे भी असर करता है, न्यूरोलॉजिकल सिम्टम भी आते हैं और साथ में साइकेट्रिक प्रॉब्लम भी हो सकती है पेशेंट को, मूड स्विंग्स हो सकते हैं, डिप्रेशन हो सकता है, मेमोरी प्रॉब्लम हो सकती है, ऑलमोस्ट डिमेंशिया काइंड के पिक्चर भी हो सकती है। और स्किन पे अगर आए तो स्किन पेल हो जाती है, सफ़ेद बिल्कुल ऐसी लगती है, पेल स्किन। भूख भी कम लग सकती है इंसान को, नोजिया फील हो सकता है और एपेटाइट पे भी असर पड़ता है, और आपका टिनिटस, कानों में घंटी जैसी आवाज़ें आना, ठीक है, तो वो भी बी ट्वेल्व की कमी की वजह से हो सकता है। तो मैंने आपको बहुत सारे सिम्टम आपको बता दिए हैं, और अगर इनमें से कुछ भी सिम्टम, ज़्यादातर सिम्टम आपके नर्वस सिस्टम पे होते हैं या फिर आपके स्टेमिना पे होते हैं। ये दो सिम्टम सबसे ज़्यादा होते हैं, नर्वस सिस्टम पे, नसों के ऊपर थकान, कमजोरी, मेंटल फटीग और टिंगलिंग, नमनेस, है ना, सुनपन, झंझनाहट। तो नसों का विटामिन है तो इसीलिए एनर्जी विटामिन है, इसीलिए नर्वस सिस्टम पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है। आ, देखो, कई बार हम रूटीन टेस्ट कराते हैं तो उसमें हमें कमी पता चलती है, कई बार हम सोच के कराते हैं, कई बार कंप्लीट हेल्थ चेकअप कराओ तो उसमें निकल आता है बी ट्वेल्व बहुत लो है। मैं जनरली प्रेफर करता हूँ अगर सीवियर डिफिशिएंसी है तो 100 से नीचे आ रहा है आपका बी ट्वेल्व तो मैं तो कहूँगा इंजेक्शन लगवाओ। अगर बॉर्डर लाइन है 200 के आसपास आ रहा है तो फिर मैं कहता हूँ चलो टैबलेट खा लो। लेकिन मैंने ये देखा कि बी ट्वेल्व जिनका एग्जैक्ट, वैसे तो हम कहते हैं कि 200 से ऊपर होना चाहिए, लेकिन मैंने सिम्टम को देखा है कि 300 पे भी अगर किसी का बी ट्वेल्व आ रहा है तो भी उसको सिम्टम आ रहा है। तो मैं कोशिश करता हूं कि 400 से 500 के आसपास इसको रखूं, मेरा ये एक रहता है। तो मैं क्या करता हूं, और मैंने आज भी खुद भी बी ट्वेल्व का इंजेक्शन लिया है, आ, मैंने जो लिया है वो एक बी ट्वेल्व का इंजेक्शन, वो एक प्री फिल्ड सिरिंज है, उसके अंदर ही भरा होता है, तो उसमें पेन नहीं होता, नीडल बहुत छोटी है। कहोगे तो आपको नाम मैं उसमें डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। हालांकि वो फिर वही होता है, किसी प्रोडक्ट का ऐड हो जाता है, एडवर्टीजमेंट मैं करना नहीं चाहता हूँ। लेकिन मैं ये बोलूँ कि मैं जनरली इंजेक्शन, जैसे मुझे डेफिशिएंसी मुझे भी निकली थी तो मैंने इंजेक्शन लिए। मैं लोगों को बोलता हूँ कि आप 10-15 दिन तक एक दिन छोड़ के ले लो, उसके बाद हफ्ते में एक कर दो, उसके बाद महीने में एक, इस तरह से लेते रहो। और हर महीने एक इंजेक्शन 500 माइक्रोग्राम का महीने में एक भी ले लोगे तो काम चलता रहता है। तो मेरा बी ट्वेल्व चार पाँच सौ के आसपास रहता है और मैं इसके आसपास मेंटेन करता हूँ। लेकिन मैं ये भी बोलूँगा कि ओवर एंथुजियास्टिक होके मैं टैबलेट भी खा लूँ, मैं इंजेक्शन भी लगवा लूँ, मैं सब कुछ कर लूँ, फिर बढ़ भी जाता है। लोगों के दो दो हज़ार तक बी ट्वेल्व आ रहे हैं, पंद्रह सौ बी ट्वेल्व आ रहे हैं, फिर उसके भी साइड इफेक्ट हैं। तो यहाँ पे आज मैं हाइपर विटामिनोसिस के साइड इफेक्ट बताने नहीं आया हूँ, मैं बताने आया हूँ कि उसके डेफिशिएंसी से क्या क्या होता है। प्रॉब्लम क्या है कि वेजिटेबल सोर्सेज बहुत कम है, वेजिटेरियन लोगों में ज़्यादा कमी होती है क्योंकि वेजिटेबल फूड्स में थोड़ा कम पाया जाता है। तो जो लोग वेगन डाइट पे होते हैं या जो वेजिटेरियन हैं उनको अपना टेस्ट रेगुलर कराते रहना चाहिए। और अगर आप विटामिन खा रहे हैं, इंजेक्शन लगवा रहे हैं, तो एक महीना बंद करके तब टेस्ट कराना चाहिए, तभी उसकी एक्चुअल वैल्यू आएगी, नहीं तो नहीं आएगी। वेज, अब नॉन वेज में तो होता ही है, तो सबको पता है। वेजिटेरियन ऐसे कौन से फूड हैं जिसमें होता है? चीज़, चीज़ में हो सकता है, आपका फोर्टिफाइड मिल्क अगर है उसमें हो सकता है, प्लांट बेस्ड मिल्क है उसमें हो सकता है, मशरूम में हो सकता है। मशरूम भी एक स्पेशल है, शीटेक करके मशरूम। और अंडों में, अब अंडे को वेज माने ना माने ये भी एक बात है। तो फोर्टिफाइड सेरेल्स हैं और फोर्टिफाइड आपका अनाज है, फोर्टिफाइड मिल्क है, उनमें पाया जाता है। फोर्टिफाइड कितना इंडिया में है पता नहीं। फोर्टिफाइड मतलब कि उसमें कुछ न्यूट्रिशनल ऐड किया गया सप्लीमेंट्स वगैरह, थोड़ा बहुत विटामिन ऐड किए गए हैं, तब तो है वो फोर्टिफाइड उसको बोलते हैं। ये अब आपको यही समझ नहीं आएगा। योगर्ट में होता है, दही, दही में भी थोड़ा बहुत होता है, खा लो उसको। तो ये सब जो मैंने बताया, न्यूट्रिशनल ईस्ट होती है एक, उसमें होता है। वो कहाँ मिलेगी तुम लोगों को, ये भी तो मुसीबत है। तो कुल मिला के थोड़ा बहुत दूध दही में थोड़ा बहुत होता है, मशरूम में थोड़ा बहुत होता है, बाकी वेजिटेरियन के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली बात तो है। तो ये था एक टॉपिक बी ट्वेल्व के ऊपर, मैंने शॉर्ट में बताया, कोशिश की है कि सब कुछ आपको बता दूं। तो बी ट्वेल्व बेसिकली एक एनर्जी विटामिन है। जब आपको लगे मैं एग्जॉस्ट हो चुका हूं, मैं बिल्कुल ड्रेन आउट हो चुका हूं, तो अपना बी ट्वेल्व जरूर टेस्ट कराएं, ठीक है। और अगर कुछ ना समझ में आए तो भी कराएं। लेकिन मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर आपको अपने टेस्ट, आपकी उम्र 35 साल से 40 साल से ऊपर है और आप एक बार साल में एक बार जरूर टेस्ट कराना चाहिए। वैसे हम पहले कहते थे कि 35 साल के बाद 2 साल में, लेकिन कोविड के बाद से मैं बोलता हूं कि नहीं, अब आप हर साल एक बार कंप्लीट हेल्थ चेकअप अपना जरूर कराएं। हाँ, थायराइड की वैल्यू उसमें कई बार थोड़ी सी गड़बड़ आती है, तो उसको आप ज़रूर अपने डॉक्टर को दिखा के ही बात करें, उसको रीचेक कराना पड़ सकता है। थायराइड के ऊपर एक पंगा है, ट्रांसपोर्टेशन का पंगा है, क्या पंगा है वो मैं फिर कभी पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, जो कंप्लीट हेल्थ चेकअप होते हैं। तो आज का टॉपिक यही था।
तो बी ट्वेल्व यानी कि ज़िंदगी का विटामिन, यानी कि आपकी एनर्जी का विटामिन, और एनर्जी और दिमाग पर असर डालता है भाई। दिमाग चला गया तो सब कुछ चला गया, दिमाग थका थका रहेगा तो आप सोच लो क्या कर पाओगे। तो इसीलिए चलता है बंदा परवर, थाम लो जिगर। फिर मिलूंगा एक नए विटामिन के साथ, एक नए सप्लीमेंट के साथ, एक नई ताकत की दवा के साथ। शिलाजीत, ये क्या बोल दिया मैंने, ऐसे शिलाजीत का नाम सुन के तो ऐसे होते हैं, पता नहीं क्या बोल दिया। चलो बाय, शुक्रिया।